नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका poultry kishaan के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, ये वही बच्चा है जो हमने अपने द्वारा फीड जो बनाया है उसको खिलाकर तैयार किया है। आज इस बच्चे का जो चौदहवां दिन है, तो बीच में हम भाई वीडियो नहीं दे पाए क्योंकि बहुत सारे काम हमको पड़े हैं और वो पेंडिंग पड़े हैं, अभी तक निपटे <laughs> निपटारा नहीं हुआ उन काम का। और भैया आप लोगों की जो फ़ोन है वो कॉल है बहुत ज़्यादा आते हैं भाई, परेशान हो हो गया हूँ मैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो गया हूँ। कॉल बहुत करते हो आप लोग, ऐसा ना करो करो यार, कॉल मत क्या करो। व्हाट्सअप नंबर आपकी हेल्प के लिए दिया गया है, आप मुझे व्हाट्सअप डाल दीजिए, आप मेरे ग्रुप से जुड़ जाए। अब आप ग्रुप का ही नंबर दे के आप कॉल करते हो तो बड़ा परेशान मुझे होना पड़ता है। तो देखिए आज इस बच्चे को है चौदहवां दिन, ठीक है। ये हमने अपने ही फीड पे, अपने द्वारा फीड पे बनाए हुए बच्चे को हमने पाला है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारा कौन सा फीड है जो हम बना रहे हैं। मैश फीड हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं। ये देखिए, मैं थोड़ा सा फीड आपको हाथ में लेके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे द्वारा बनाया हुआ फीड है, ठीक है। इसी पे पूरा बच्चा तैयार हो रहा है और इसी से आप देख सकते हैं कि चौदहवें दिन इसकी आप ग्रोथ भी दे सकते हैं। मैं आपके लिए वैसे कांटा लेके आया हूँ बीच में, ठीक है। ये कांटा है और इसको हम अभी आपको वजन करके भी दिखाएंगे कि चौदहवें दिन इसका कितना वजन आया है। क्या वाकई में ही इसमें आप ये जो फार्मिंग की जा की जा रही है, क्या वाकई में हम इसमें सक्सेस हो सकते हैं ऑन फीड पे? इसकी पूरी कॉस्टिंग कितनी आएगी वो सारी हम आपको लास्ट में ज़रूर बताएंगे। पहली बात तो आपको कभी डरना नहीं है, जो भी आप काम करें, जो भी आप फार्मिंग करें तो उसको डर के ना करें, ठीक है। आपने डरने में अपना काम बहुत ज़्यादा अधिक ख़राब कर लेता है। आप काम करें, ठीक है, पूरा कॉन्फिडेंस के साथ काम करें कि हाँ भाई हम ये कर सकते हैं। अगर आपको डाउट होता है कि यार हम ये काम नहीं कर पाएंगे तो उसमें आध आधी असफलता आपको मिल जाती है, मतलब आप असफल हो गए आधे, तो आधे आपके बैच कंप्लीट होने के बाद आपको पूरी पूर्णतः असफलता मिलेगी। सफलता नहीं, असफलता। अब सफलता कब मिलेगी मैं आपको बता देता हूँ। आप पूरे कॉन्फिडेंस हो कि भैया मुझे ये पालना पालना है और इसको अपनी ही फार्मिंग पे, अपने ही फीड पे इसको पालना है, तो आपके अंदर अलग अलग थॉट आएंगे, अलग अलग सोच आएंगे, इसको कैसे पाले। अलग अलग आप सर्च करोगे भैया इसमें क्या मिलता है, कैसे टेन परसेंट बनता है, कैसे दाना बनता है। आप दस तरह की वीडियो देखोगे, मेरी देखोगे, कहीं और देखोगे, तो जो जानकारी मिलेगी आपको वो आप बहुत गंभीरता से उसको लोगे, क्योंकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस भरा हुआ है। अगर कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो भैया आप बिल्कुल बेकार हो जाओगे। तो यही है कि हम हम पूरे कॉन्फिडेंस है कि भैया इसको हमें बनाना है ऑन फीड पे, हम इसको लेकर आएंगे अपने फीड पे। और कंपनी का जो शोषण है, ठीक है, वो भैया बहुत ही बेकार, मतलब समझ लेना कि आप ज़िंदगी में कभी सफल नहीं होगे अगर कंपनी के साथ काम करोगे। अगर आपको पैसे ही बर्बाद करना है, आपको पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपये दे के अपने फार्म के कोट कराने हैं, काम करना है, उनको पैसा कमा कर देना, तो आप करते रहें। आ, मैं ये कहता हूँ कि को, कोई भी आदमी सलाह कब देता है कि जब वो उस काम को कर चुका होता है। मैंने कई वर्ष तक काम किया है कंपनी के साथ और लास्ट तक अभी तीन महीने, चार महीने पहले तक किया है मैंने काम, कुछ फ़ायदा नहीं होता, ठीक है। आपने एक बैच कमा लिया, दो बैच कमा लिया, ठीक है, तीसरे बैच में आपको टांग देंगे, बीच में पैसा नहीं देंगे और नई नई शर्तों के साथ वो फार्मिंग कराएंगे आपको। मतलब ऐसा करेंगे कि आप ना तो उभर पाएंगे ना आप नीचे गिर पाएंगे, मतलब बीच में टांग के रखेंगे। ना तो कभी वो कभी तो बहुत बहुत बढ़िया पैसा दे देंगे और कभी बिल्कुल जीरो कर देंगे, कभी आपकी मजदूरी भी निकलनी मुश्किल हो जाती है। तो यही कंपनी का फंडा होता है, कब जब चाहे वो अपना। देखिए मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, कंपनी के हाथ में क्या है। कंपनी के हाथ में आपकी पूरी फार्मिंग है, उसको कितना एफसीआर आपको आपको करवाना है वो कंपनी अपने फीड से करा सकती है। फीड को कभी भी चेंज कर सकती है, फीड को एफसीआर कभी भी डाउन कर सकती है, फीड का एफसीआर कभी भी बढ़ा सकती है। वो सारा काम जो है वो कंपनी कर सकती है, क्योंकि उसके हाथ में सारे फॉर्मूले होते हैं। क्योंकि फीडबैक वो आपको दे रही है तो सब कुछ उसके हाथ में कंट्रोल में है। कब उसको मोर्टेलिटी आपके फार्म में करानी है, कब नहीं करानी है, उसको सब कुछ पता है। आप कितने अच्छे से पाल लोगे भाई, जो अच्छे से पाल लेंगे, बहुत अच्छे से पाल लेंगे वो बात अलग है। जो नॉर्मल पालने वाले हैं वो उनका तो काम बेड़ा गर्क कर देगी अगर वो चाहेगी तो, ठीक है। जब मुर्गे के रेट बढ़िया होते हैं, ठीक है, और तो वो बढ़िया काम करती है। जब मुर्गे के रेट घटिया होते हैं, कंपनी को पूरा पैसा देना होता है फार्मर को, तो क्या करती है वो फीड की क्वालिटी घटाती है। ये सौ प्रतिशत है, किसी कोई मेरी बात को काट नहीं सकता। कंपनी वाले देख रहे होंगे वीडियो, जरूर देखते हैं, मेरी तो खासकर देखते हैं। मैं कहता हूँ कि सौ परसेंट आप फीड की क्वालिटी में चेंज करते हैं। प्रूफ भी बीच में कई कई बार दिया है, दाने के कट्टे वो कम दे देते हैं, साठ किलो का बैग पचपन किलो में कर देते हैं, तो इससे तो आपका एफ भागना ही है, सौ परसेंट भागना है। आप कितना भी कितना भी कर लोगे एफ बिल्कुल आप मैनेज कर ही नहीं पाओगे, ठीक है। इसीलिए भैया हमने सारे ये सब चीज़ छोड़ के ऑन फार्मिंग फीड पे हमने अपना काम करा है। हम हम खुद से अपनी फार्मिंग फीड करेंगे और खुद चाहे जितना भी कमाएंगे अपना कमाएंगे, अपने बेस पे कमाएंगे। तो अभी देखिए इसका हम आपको वेट करके दिखाते हैं। तो हमने तराजू रख दिया है और उसके ऊपर हमने डब्बा रख दिया है, ठीक है। और अब देखिए इसको इसको हम, ये जीरो है, ठीक है, और इसके ऊपर हमने ये बच्चा रख दिया है, ठीक है। ये देखिए फोर सेवन एट जीरो, ठीक है। आप इसको चार सौ अस्सी ग्राम मान लीजिए, ठीक है। चार सौ अस्सी ग्राम का बच्चा आपका ये हो गया है पूरे पूरे चौदहवें दिन। ये हमारी ऑन फीड पे हुआ है, ऑन फीड हम फार्मिंग करते हैं। अब ये कूदने के विचार से है। तो चार सौ अस्सी ग्राम का बच्चा हो गया, देखिए जीरो आ गया है, ठीक है। चलिए रख दीजिए, बस एक ही बच्चा तोला हमने, एक और तोल तो एक, एक और ले आओ, चलो कोई दिक्कत नहीं है, एक और हम चेक कर लेते हैं। आप चार सौ अस्सी ग्राम के लगभग बच्चा मान लीजिए, साढ़े चार सौ से चार सौ अस्सी ग्राम के बीच में आप इसमें एवरेज वेट मान लीजिए, ठीक है। तो हमने भैया बहुत पहले तारीफ की, भैया कंपनी अच्छा काम करती है, देखिए, लेकिन भैया कंपनी बिल्कुल ख़राब काम करती है। चलिए अभी वाला बच्चा रख दीजिए।
देखिए 507 ग्राम, ठीक है दोस्तों, 508 ग्राम। तो आप इसको 400, साढ़े चार सौ से लेकर 500 के बीच में आप मान सकते हैं कि हमारा एवरेज वेट चल रहा है, ठीक है। क्योंकि अभी जो बच्चों गर्मी हो रही है, ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं। तो ये जो वजन है ये 1400 ग्राम का, चौदह, चौदह दिन का है और ये हमारी खुद की फीड के हिसाब, खुद की फीड बनाने के बाद वजन है, ठीक है। और अभी हम इसमें चेंज करेंगे फार्मूलों को, कुछ कुछ दिनों में हम इसे फिनिशर देना स्टार्ट करेंगे, तब इसका वजन और कुछ होगा, ठीक है। मैंने कहा ना, सारा खेल जो होता है फीड का होता है। कंपनी कभी भी इस फीड को चेंज कर सकती है, जब चाहे वो आपका एफसीआर कम कर सकती है, जब चाहे वो आपका आपका एफसीआर बढ़ा सकती है, जब चाहे वो आपका मुर्गे का वजन बढ़ा सकती है, क्योंकि सारा खेल जो होता है फीड का होता है। मुर्गा थोड़ी ना वजन लेता है, फीड जब मुर, जब मुर्गा खाता है फीड, ठीक है, फीड के फीड खिलाकर ही मुर्गा वजन लेता है, खाली मुर्गा रख दोगे वजन नहीं होगा, सारा खेल इस फीड का होता है। तो ये हमारा मैश फीड है। अब देखिए आज समय मिला तो, तो मैंने सोचा आपके लिए वीडियो बना दूँ। तो चौदहवां दिन इसको हो गया है और मेरे हिसाब से हमारा जो आ, हम जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हम जो एक्सपेरिमेंट के बारे में बता रहे हैं, वो बिल्कुल सफलता की तरफ जा रहा है। फाइनल हम इसका रिजल्ट जो बताएंगे वो आपको हमारे लॉट निकलने के बाद बताएंगे, कितना लॉट ला, कितने पर केजी हमें दाना पड़ा। लेकिन फ़िलहाल आपके सामने ये है कि हमारा मुर्गा वजन ले रहा है। सभी ऐसे नहीं कि किसी कोई हमने डब्बे में अलग फीड डाल रखा है, सब में मैश फीड है, ठीक है, सब में मैश फीड है, सब हम मैश फीड बना रहे हैं, ठीक है। तो ये सारा हमारा मैश फीड के हिसाब से है और इसमें हमारा अब ये उन्नीस सौ बच्चा हमने डाला था। हम इसके इसके बारे में पूरा हम इस पर रिसर्च कर रहे हैं एक तरह से। तो क्योंकि कोई भी काम करें उसको हम पूरा रिसर्च करके बता के भैया इतना हमारा प्रॉफिट हुआ, इतने पर केजी पड़ा है या नहीं पड़ा, सब कुछ हम बताएंगे। जो फार्मूले हमारे पास हैं वो अलग होते हैं, जो दूसरे के पास होते हैं वो अलग होते हैं, लेकिन हम अपने फार्मूले के हिसाब से काम कर रहे हैं। हमारा फार्मूला काम करेगा, कितने पर केजी दाना कितना आएगा, कितनी कॉस्ट आएगी, ये सब हमारा आ जाएगा। तो दोस्तों एक वीडियो था आपके लिए, कैसे हम अपनी फार्मिंग को आगे बढ़ा रहे हैं, अपनी हम फार्मिंग स्वयं की कर रहे हैं और अपने फीड पे कर रहे हैं। तो ऐसी वीडियो जानने के लिए और इस जो ये सीरीज़ है जिसमें हम अपनी सेल्फ फीडिंग सेल्फ फीडिंग के बारे में, सेल्फ दाने के बारे में बता रहे हैं कैसे हम बनाते हैं, इसको अगर आगे आपको अच्छी तरह जानना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों जल्दी से नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी से इसका अपडेट देंगे धीरे धीरे, क्योंकि हम पर डे का अपडेट नहीं दे पा रहे, जो चाह रहे थे पर डे का अपडेट दे वो नहीं दे पा रहे, बिल्कुल इसके लिए हम क्षमा चाहेंगे, लेकिन ज़रूर आपको पर डे का अपडेट देने, देने की कोशिश करेंगे अगर हमें थोड़ा सा हमारे काम निपट जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।